So welcome back students, आप सबों का स्वागत है आपके अपने प्यारे यूट्यूब चैनल पे। आज का वीडियो आपके लिए बेहद ख़ास है। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक स्टोरी बताने जा रहा हूँ जो बहुत ही ख़ास है। टेंथ के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही ख़ास, उनके कोर्सेस में ये स्टोरी उपलब्ध है, तो आपको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। तो स्टोरी जो है वो है a letter to God. A letter to God, आप देख पा रहे हैं कि स्टोरी जो है a letter to God बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही रोचक, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है a letter to God. बहुत ही बारीकी से हमें हम लोग इस स्टोरी को समझेंगे। चैनल पे बिल्कुल बने रहना, वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना। तो चलिए हम लोग देखते हैं लेटर टू गॉड जो स्टोरी है, इसमें हम लोग कौन-कौन सी बातों को ध्यान में रखेंगे, परीक्षा बेस्ड यानी एग्जाम बेस्ड वो क्वेश्चन भी आ सकते हैं। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जो स्टोरी है a letter to God, आप देख पा रहे हैं कि a letter to God जो है स्टोरी, इसको जी एल फॉन्टेस ने लिखा हुआ है। ये जी एल फॉन्टेस जो राइटर हैं उन्होंने a letter to God लिखा है। क्वेश्चन यहाँ बनता है जी एल फॉन्टेस ने इस लेटर को, इस स्टोरी को लिखा हुआ है, है ना। कौन सी story? A letter to God. सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि जी एल फॉन्टस जो है वो कौन थे। देखिए जी एल फॉन्टस जो थे वो Mexican poet, great writer, novelist and journalist. देखिए जी एल फॉन्टस जो थे वो मैक्सिकन के थे और मैक्सिकन पोइट थे, यानी कवि थे, वो राइटर थे, जर्नलिस्ट थे और नॉवलिस्ट थे। वो नॉवेल भी लिखते थे और कहानियाँ तो छोटी-छोटी वो लिखते ही थे, पोएम भी लिखते थे। तो जी एल फॉन्टेस वो मैक्सिकन थे, मैक्सिकन थे वो। देखिए एक्चुअली ये जो स्टोरी है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग है। जी एल फॉन्टस ने इसे बहुत ही अच्छे ढंग से लिखा हुआ है। ये जो स्टोरी है ये है बहुत ही, इसका जो थीम है फेथ इन गॉड, यानी भगवान पे विश्वास। भगवान पे विश्वास पे उन्होंने ये स्टोरी लिखी है लेटर टू गॉड, बहुत ही इंटरेस्टिंग। अब देख पाएंगे, आगे हम लोग देखेंगे कि ये स्टोरी जो है ये बेस्ड कहाँ पे है। देखिए उन्होंने जिक्र किया हुआ कि अमेरिकन कंट्री जो है वहाँ की ये स्टोरी है। ये जो स्टोरी है अमेरिकन कंट्री की है और इस स्टोरी का जो है हीरो वो है लेंचो। आप देख पा रहे हैं कि लेंचो जो है इस स्टोरी यानी a letter to God के हीरो हैं। ये जो स्टोरी है a letter to God उसके हीरो हैं लेंचो। लेंचो क्या है? लेंचो is a farmer. वो एक किसान हुआ करता है, खेती बाड़ी करता है और उसके फसल अच्छे खासे होते हैं। लेकिन होता क्या है कि एक बार हेल स्टॉर्म आ जाता है, आंधी तूफान इत्यादि से उसकी फसल जो है बर्बाद हो जाते हैं। लेंचो का जो काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता है, मिट्टी को कोड़ना से लेकर के पानी देना से लेकर के बहुत सारी चीज़ें वो करते हैं जो एक किसान करता है। लेकिन उस के बनस्पत जो है उसकी फसल जो है उस हेल स्टॉर्म के कारण जो है बर्बाद हो जाता है। तब वो काफ़ी ज़्यादा दुखी होता है लेंचो कि आखिर अब क्या किया जाए, चूँकि उसके फसल जो है बर्बाद हो चुके हैं और उसके परिवार को भरण पोषण के लिए और फिर दूसरा रास्ता नहीं है कि उसके परिवार जो है अपने पेट का भरण पोषण वो कैसे करेंगे। बहुत ही रोचक। अब हम लोग आगे देखते हैं कि क्या होता है इसके बाद, क्या होता है कि अब आपने समझा कि वो जो है काफ़ी ज़्यादा दिक्कत में है, काफ़ी दुखी है, चूँकि उसके फसल जो है बर्बाद हो चुके हैं। लेंचो is a farmer, वह एक किसान है। देखिए, Lencho wants help from God, writes a letter to God. इसके बाद वो दुखी मुद्रा में होता है, दुखी मूड में रहता है, लेकिन एक आइडिया उसके अंदर आता है कि अरे भाई हमारी फसल तो हेल स्टॉर्म के वजह से बर्बाद हुए हैं, तो उसकी भरपाई कौन करेगा भाई? हेल स्टॉर्म तो कोई आदमी तो नहीं उसको पैदा किया, वो तो नेचुरली हुआ है, तो उसको लगता है कि इसकी भरपाई गॉड करेगा, यानी भगवान करेगा। तो क्या करें, तो भगवान को एक लेटर लिखा जाए और हमें अपने फसल का हर्जाना जो है उस गॉड से मांगेंगे। तो क्या करते हैं, वो लेंचो एक लेटर जो है वो लिखता है, किसको, गॉड को लिखता है। उसी का टाइटल यहाँ पे दिया हुआ है, a letter to God. तो लेंचो जो फार्मर है वो एक लेटर लिखता है किसको, गॉड को, और उसमें पूरा चीज़ जिक्र करता है, सारी बातें जो है वो जिक्र कर देता है कि उसकी फसल उन्होंने काफ़ी मेहनत करी, सब कुछ आ, किया, लेकिन उसके फसल जो है बर्बाद हो गए हेल स्टॉर्म की वजह से। अब हमारी मदद आप करना, गॉड को वो लेटर लिखते हैं, है ना। यहाँ देख पा रहे हैं कि he wants help from God. और वो लेटर क्यों लिखते हैं, वो भगवान से वो हेल्प मांगते हैं कि हमारे हमारे को हेल्प करो, चूँकि हमारा फसल जो है बर्बाद हो चुका है, हमारे फैमिली जो है भुखमरी के कगार पे। अब देखो नेक्स्ट क्या होता है, he demands hundred pesos but received only seventy pesos. देखो उन्होंने लेटर में लिखा था कि हमारे जो है मदद करिए, आप इतने पैसे हमको दे दीजिए, इतने पैसोस दीजिए, यानी हंड्रेड पैसोस का उन्होंने डिमांड किया था किससे, गॉड से। बट क्या हुआ कि उसने लेटर को लिखा, मेल बॉक्स में डाल दिया और वो पोस्ट ऑफिस चला गया। सबसे पहले तो जो पोस्ट मास्टर और पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी थे उन्होंने लेटर को देखा तो काफ़ी ज़्यादा हँसी मजाक हुई और काफ़ी ज़्यादा हंसे कि आखिर ये बंदा है क्या, कौन जो गॉड को लेटर लिखता है। तो एक्चुअली उन्होंने उसके जो अंदर की जो भावना थी उसे समझने का प्रयास किया और हंड्रेड पेसेस जो मांगे थे उन्होंने, यानी एम्प्लॉय ने, जो पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी थे उन्होंने कलेक्शन करके उसको सेवेंटी पेसोस दिए, यानी सत्तर पेसोस उन्होंने दिए किसको, लेंचो को। लेंचो को उन्होंने दे दिए। उसके जो एड्रेस से वो लेटर लिखे थे, जहाँ लेंचो का एड्रेस था, उस एड्रेस पे उन्होंने सेवेंटी पेसोस लेटर के माध्यम से दे दिया। लेकिन जब संडे का दिन होता है, लेंचो आता है पोस्ट ऑफिस लेटर रिसीव करने के लिए कि हमारे, हमने जो लेटर लिखा था उसके एवज में गॉड ने हमें क्या दिया। तो लेटर को जैसे वो देखते हैं और खोलते हैं तो उसमें देखते हैं कि वो सेवेंटी पैसोस वो रिसीव कर रहे हैं, है ना, यानी सत्तर पैसोस जो है उनको मिले हैं। और एक्चुअली वो सत्तर पैसोस किसने दिए थे? वो दिए थे जो कर्मचारी थे वो पोस्ट ऑफिस के, पोस्ट मास्टर, पोस्ट मास्टर के और जो सहयोगी कर्मचारी थे उन्होंने उसे दिया हुआ था। लेकिन अब क्या होता कि लेंचो ने उस लेटर को खोला, देखा, उसके बाद उसकी गुस्सा जो है और आसमान पे चढ़ गया। क्यों? क्योंकि उन्होंने बड़ी शिद्दत से लिखी थी उस लेटर में जो उन्होंने गॉड को दिया था कि भाई मेरी फसल बर्बाद हो गई है तो आप मुझे हंड्रेड पेसोस आप दे दें। लेकिन उसके एवज में सेवेंटी पेसोस ही आए, यानी सत्तर पेसोस ही आए। तो अब क्या होगा भाई, अब वो दोबारा फिर से गॉड को लेटर लिखते हैं कि आपने मुझे कम पैसे दिए, यानी गॉड को बोल रहे हैं कि आपने मुझे कम पैसे दिए और हो सकता है कि आपने जो पैसे दिए वो पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी ने उसे रख लिया। अब देखिए क्या कहता है यहाँ पे, डाउट्स ऑन पोस्ट मास्टर, यानी लेंचो जो है ना पोस्ट मास्टर पे डाउट करता है और उसे क्या कहता है, अ बंच ऑफ क्रुक्स, यानी जो पैसा को रख लेता है, चोरी करता है, धोखेबाजी करता है। तो लेंचो का सोच यही कि जो बंच ऑफ क्रुक है वो है पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी। क्यों? क्योंकि गॉड ने मुझे हंड्रेड पैसेस दिए थे, लेकिन पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी है उसने थर्टी पैसोस रख लिए, सिर्फ सेवेंटी पैसोस मुझे वापस दिए हैं। तो वो पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी हैं वो बंच ऑफ क्रुक हैं, यानी धोखेबाज हैं, हमारे पैसे जो हैं आपने जो दिए थे गॉड ने वो पैसे वो रख लिए हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग ये स्टोरी। उसके बाद क्या करता है वो फिर से लेटर को लिखता है गॉड को, मैंने आपको बताया कि, और फिर कहता है कि आप जो है जो बचे पैसे हैं वो मुझे दे दें। लेकिन वहाँ पे लेंचो ने जिक्र करता है कि आप जो बचे पैसे हैं थर्टी पैसोस वो मुझे लेटर के माध्यम से नहीं देना गॉड। क्यों? क्योंकि लेटर के माध्यम से दे दीजिएगा तो वो पोस्ट ऑफिस के पोस्ट मास्टर और पोस्ट पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी उस पैसे को फिर से वो रख लेंगे, इसलिए आप मेल, मेल से मुझे नहीं दीजिए, कुछ दूसरे माध्यम से दीजिए ना। तो ये चिट्ठी जब पोस्ट ऑफिस पहुँची तो पोस्ट ऑफिस के जो मास्टर थे और कर्मचारी थे वो काफ़ी ज़्यादा हंसे ठहाके मारे, लेकिन लेंचो के जो इमोशन थे उसको वो समझ पा रहे थे कि लेंचो का इमोशन गॉड के प्रति क्या था वो वो समझ पा रहे थे। The post office employee paid his rest amount. अब जो थर्टी पैसोस बचे हुए थे उसके जो भावना थे, लेंचो के जो भावना थे गॉड के प्रति कि गॉड के विषय में ये क्या सोचते हैं, एक्चुअली लेंचो को ये सब की आइडिया नहीं थी। तो सारी चीज़ों को देखते हुए समझते हुए जो पोस्ट ऑफिस के मास्टर थे और पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी थे, उन्होंने अपने जेब से पैसे लगाए और जो पैसे बाकी थे वो पैसे जो है लेंचो को उन्होंने दे दिया। तो इस तरह से ये स्टोरी कंप्लीट होती है यहाँ पे। लेंचो लेंचो जो फार्मर है उसी पे ये स्टोरी बेस्ड है और बहुत ही रोचक और इमोशन सिंपैथी इसमें दिखाया गया है कि कर्मचारी पोस्ट ऑफिस के जो है कितना इमोशनल हो जाते हैं उसकी भावना को देख करके। सो वेट करें नेक्स्ट वीडियो का। Thanks for watching.